बच्चों, आज मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। एक सुदूर गाँव में एक छोटा बच्चा रहता है शिव कुमार। वो शिव कुमार एक दिन अपने पिताजी के साथ आ, एक शहर में घूमने आता है और उस शहर में वो सड़कों पर दौड़ती गाड़ियों को देखकर और रेलवे स्टेशन में ट्रेन को देखकर अपने पिताजी से वो एक प्रश्न पूछता है कि पिताजी आ, ये जो कुछ डिब्बे दिख रहे हैं और ये डिब्बे हमारे घरों की तरह नज़र आ रहे हैं और इन घरों जैसे दिखने वाले डिब्बों के बीच में एक रसोई घर भी दिख रहा है। तो जैसा इस शहर में ये घरों जैसे दिखने वाले डिब्बे जो हैं वो चल रहे हैं तो ऐसे ही हमारा घर भी क्यों नहीं चलता? हमारा घर एक जगह क्यों रहता है? आश्चर्य से उसने अपने पिता से ये प्रश्न किया। तो उसके पिताजी ने उसे आ, उसके जवाब में कहा कि बेटा ये जो आपको आपके घर जैसा जो डिब्बा दिख रहा है ये घर नहीं है ये ट्रेन के डिब्बे हैं। और ट्रेन के डिब्बों के बीच में ट्रेन में जो बैठे यात्री हैं उन्हें कुछ खान पान की सुविधा देने के लिए रसोई घर की व्यवस्था की जाती है जो आपके घर में रसोई घर जैसा दिखता है लेकिन वो डिब्बे में ही वो सारी व्यवस्थाएँ उससे संबंधित की जाती हैं। तो ये आपका घर नहीं है आपका घर जो है वो रेत से, सीमेंट से, मिट्टियों से, गिट्टियों का इस्तेमाल करके बनाया जाता है। लेकिन ये जो आपको घरों जैसे दिखने वाले डिब्बे हैं ये आपके रेत, सीमेंट, गिट्टी से नहीं बने हैं, ये किसी खनिज से बने हैं। जैसे कि लोहा हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ऐसे ही अनेक खनिजों का इस्तेमाल इसमें किया गया है। तो बच्चों, ये एक छोटी सी कहानी सुनाने का संदर्भ इसके पीछे ये है कि आज हम बात करेंगे खनिज संसाधन के संदर्भ पर। खनिज संसाधन कौन से होते हैं, ये कहाँ मिलते हैं, कैसे बनते हैं, इन्हें कैसे निकाला जाता है और ये कितने प्रकार के होते हैं, इन सभी विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। तो जैसा आपने देखा कि उस छोटे बच्चे ने कैसे अपने पिता से प्रश्न किया, तो बच्चों मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप अपने चारों ओर नज़र दौड़ाते हैं तो आप भी अपने दैनिक जीवन की अनेक आवश्यकताओं में या हम कहें कि अधिकांश आवश्यकताएँ जो हैं वो खनिजों के ही द्वारा पूरी होती है। आपके दैनिक जीवन में उपयोग में आने वाली जितनी भी आवश्यकताएँ हैं उनका आ, उसका अधिकांश हिस्सा जो है वो खनिजों से पूरा होता है।
फिर हम बात कर लें कि जिस घर में आप रहते हैं वो घर छड़ से, सीमेंट से, गिट्टी से, रेत से बना हुआ है, उसमें भी खनिज संसाधनों का उपयोग हुआ है। जो आभूषण आप पहनते हैं वो भी आ, किसी न किसी खनिज के बन, आ, बने हुए हैं, जैसे सोना है, चांदी है, हीरा है, ये सभी खनिज जो है वो उसमें उपयोग हुए हैं। इन सबको देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि जितने भी जो खनिज संसाधन हैं वो हमारे जीवन का एक अनिवार्य हिस्सा है। और अनिवार्य हिस्सा ऐसे कि जब आप अपने दैनिक जीवन में सुबह सोकर उठते हैं तो जो अपने दांतों की सफाई के लिए आप जिस टूथपेस्ट का प्रयोग करते हैं उस टूथपेस्ट में भी अनेक प्रकार के खनिजों का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि इस टूथपेस्ट में जो फ्लोराइड खनिज इस्तेमाल किया जाता है वो आपके दांतों को कैविटी से या दांतों को गलने से रोकता है। इसमें जो टाइटेनियम ऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है वो आपके दांतों की सफ़ेदी के लिए, और बहुत सारे टूथपेस्ट में सफ़ेदी लाने के लिए अभ्रक या माइका आ, माइका का जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे ही बहुत सारे खनिज जैसे सिलिका है, चूना पत्थर है, इन सभी खनिजों का प्रयोग किया जाता है। बच्चों, वो टूथपेस्ट के अलावा जो टूथपेस्ट लगाकर आप जो ब्रश करते हैं और वो टूथपेस्ट जिस ट्यूब में होता है उस टूथपेस्ट का ट्यूब या जो आपका ब्रश है और ऐसे ही कई जो प्लास्टिक के कंटेनर जो आपके घर में इस्तेमाल किए जाते हैं वो भी पेट्रोलियम खनिज से बनते हैं। प्लास्टिक का निर्माण पेट्रोलियम खनिज से होता है और पेट्रोलियम जो है वो खनिज तेल से प्राप्त किया जाता है। तो ऐसे ही आ, हमने तो बात कर ली कि सुबह की दिनचर्या की जो शुरुआत हो रही है जिसमें आप दांतों की सफाई से आप शुरुआत कर रहे हैं, तब से लेकर आप जो खनिज का इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ तक कि जो भोजन आप रोज़ खाते हैं उसमें भी खनिजों का इस्तेमाल होता है। या हम ये कहें कि जब इन खनिज पदार्थों की कमी हो जाएगी तो हमारे जीवन की जो प्रक्रिया है वो धीमी पड़ जाएगी, उतनी सुचारू रूप से नहीं चल सकती। हम जितना भी भोजन जो खाते हैं, आ, माना कि उसका 0.03% ही खनिज जो है वो उसमें उपस्थित होते हैं, लेकिन ये 0.03% जो है वो आपके शरीर को, आपकी बॉडी को बहुत अच्छी तरह से एक्टिव रखने के लिए, उसके विकास के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। तो 100 में हम कह रहे हैं कि ये 0.03% ही जो है वो पूरे संपूर्ण भोजन जितना हम खा रहे हैं उसका एक अनिवार्य हिस्सा होता है या ये हमारे भोजन में होना ही चाहिए। तभी तो आ, अगर आपके शरीर में हम कहें कि आयरन की कमी हो जाती है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि आप कोई लोहे का छोटा टुकड़ा खा लें और आपकी बॉडी में जो है वो आयरन की कमी पूरी हो जाएगी, है ना। तो ऐसे ही चाहे हमारे शरीर में हम जिंक की बात करें, पोटेशियम की बात करें, आयरन की बात करें, ऐसे ही बहुत सारे खनिज तत्वों की आवश्यकता होती है। अब ये खनिज हैं क्या, इस संदर्भ में हम बात कर लेते हैं। तो ये खनिज जो हैं वो हमारे धरातल के नीचे, हम बोलें कि धरातल की सतह पर प्राकृतिक रूप से विद्यमान होते हैं और प्राकृतिक रूप से विद्यमान एक समरूप तत्वों के बने हुए होते हैं। इन सभी खनिजों की एक निश्चित आंतरिक संरचना भी होती है और ये खनिज जो है वो प्राकृतिक रूप से प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाए जाते हैं। तो ये हो गया खनिज। अब हम कहें ऐसा तो है नहीं कि पूरे पृथ्वी के धरातल पर, बच्चों आप ये जानते ही होंगे, जब हम पृथ्वी की बात करते हैं तो हमारी पृथ्वी पे तीन परतें पाई जाती हैं। सबसे ऊपरी जो भूपर्पटी है, उसके बाद मेंटल और सबसे आंतरिक हिस्सा उसका क्रोड है। तो इसका जो भूपर्पटी वाला हिस्सा है पृथ्वी का, इसी सतह पर जो है वो जितने भी खनिज हैं वो इसकी चट्टानों पे, इसकी सतह पर उपस्थित होते हैं। ये खनिज जो है वो प्रकृति में अनेक रूपों में पाए जाते हैं। अनेक रूपों में मतलब हमारी पृथ्वी पर एकदम कठोरतम खनिज जो हीरा है और सॉफ्ट खनिज मतलब बहुत मुलायम खनिज जो है वो चूना पत्थर, मतलब इन दोनों की कठोरता में भी हमको अंतर देखने को मिल रहा है। ये अनेक रूपों में है, एकदम कठोर रूप में भी है और एकदम सॉफ्ट या कोमल रूप में भी है। तो हम ये देखेंगे कि पृथ्वी पर जितने भी खनिज पाए जाते हैं आ, उनकी कठोरता में, घनत्व में, रंग में और उनके रूप में हमें विभिन्नता देखने को मिलती है। इसके अलावा हम देखेंगे कि बहुत सारे खनिज ऐसे हैं जो एक ही तत्व से मिलकर बने हैं, जैसे चूना पत्थर, आ, उसमें एक ही खनिज की प्रधानता है। तो बहुत सारे ऐसे आ, जो हम कहेंगे चट्टानों की हम बात कर रहे हैं जो आ, बहुत सारे खनिजों से मिलकर बने होते हैं, या हम कहें बहुत सारे खनिजों का मिश्रण उसमें उपस्थित होता है। अब हम ये बार-बार खनिज ही कह रहे हैं, तो खनिज को हम देखेंगे कि ऐसा नहीं है कि यदि हम धरातल पर आ, खुदाई करें या धरातल पर ऐसे ही पड़े हुए रूप में हमें कोई बॉक्साइट मिल जाएगा, सोना मिल जाएगा या आ, लोहे, आ, लोहे की जो पाइप है वो मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। ये सारे खनिज जो हैं वो आ, जो पृथ्वी के नीचे धरातल के भूगर्भ में हम जाएंगे तो जो चट्टानें, अलग-अलग प्रकार की चट्टानें हमें देखने को मिलती है, उनमें मिश्रित रूप में देखने को मिलता है।
जैसे कि एक हम आपको सामने एक पत्थर दिखाई पड़ रहा होगा जिसे हम चट्टान कह रहे हैं, और इस चट्टान में ही मिश्रित रूप में वो जो अलग-अलग प्रकार के खनिज जैसे उपस्थित होते हैं। मान लो हम बात कर रहे हैं लौह अयस्क की ही, तो इसीलिए हम इसे जब इस्तेमाल में लेके आ रहे हैं तो उसके पहले ये चट्टानों में एक अयस्क के रूप में उपस्थित है। फिर धरातल से जैसे ही हम इस अयस्क रूपी चट्टान को बाहर निकालते हैं, फिर उसमें शोधन करते हैं और शोधन के द्वारा फिर उस अयस्क को या उस खनिज को हम अपने उपयोग के लायक बना सकते हैं। इसके अतिरिक्त हम देखेंगे कि ये जो अलग-अलग प्रकार की चट्टानों की बनावट है और इनमें जो खनिज की उपस्थिति है, फिर उनके हम गठन की बात करें, उनकी संरचना की बात करें या उनमें मिलने वाली जो कठोरता है उसकी हम बात करें, तो हम ये देखेंगे कि इन सब में जो भिन्नता देखने को मिलती है वो उसके निर्माण के समय जो प्राकृतिक और रासायनिक कारक उत्तरदायी थे उनके कारण ये भिन्नता देखने को मिलती है। फिर चाहे वो जलवायु संबंधी विशेषता हो या हम बात करें कि वहाँ पर जो भी धरातल पर जो भूगर्भिक प्रक्रियाएं हो रही हैं उनका प्रभाव पड़ रहा है, उष्मा का, उष्मा का, ताप का जो प्रभाव है, इन सब के कारण जो है इनके गठन में, इनकी संरचना में हमको भिन्नता देखने को मिलती है। इसीलिए तो हमको लौह अयस्क अलग दिखाई पड़ रहा होगा, बॉक्साइट अलग है, हीरा अलग है, सोना अलग है। इन सब की चमक, कठोरता, लचीलापन, गठन, इन सब में हमको अंतर देखने को मिलता है। अब हम बात करें कि हमारे धरातल पर लगभग 2000 या इससे भी अधिक जो है वो खनिजों का पता लगाया जा चुका है। अब बात ये उठती है कि हमने भी बात की कि एक पत्थर जो हमें या चट्टान जिसे हम कह रहे हैं ये दिखाई पड़ रहा है और इस चट्टान के अंदर ही आ, इसके अंदर जो है खनिजों की, अलग-अलग प्रकार के खनिजों की उपस्थिति हम बोल रहे हैं, तो इसे हम अयस्क कह रहे हैं, अयस्क शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। लेकिन इसमें एक बात और ध्यान देने वाली है कि इस पत्थर को मानो, माना कि एक जो पत्थर आपको या चट्टान सामने नजर आ रहा है और इसको हम खनन कार्य के द्वारा या जिस विधि से भी तोड़कर हमें पता चला कि यहाँ पर सोने की उपस्थिति है, और जब हम खनन कार्य के द्वारा इस चट्टान से सोना निकाल रहे हैं तो इतने बड़े, इतनी बड़ी चट्टान से जो है वो मात्र हमें जो एक किलो सोना प्राप्त हो रहा है। तो जितना हमें इस चट्टान को, चट्टान के अंदर उपस्थित जो सोना है उसके खनन कार्य के लिए जितना हमें, जितनी हमें लागत आई, जितना खर्च करना पड़ा, उससे बहुत कम जो है हमें यहाँ पर मान लो सोना मिल पाया। या हम ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हैं कि इसमें जो उपस्थित सोना है वो मान लो कि 10 लाख मूल्य का सोना हमें, हमने प्राप्त किया, लेकिन जब हमने इसका खनन कार्य किया तो इसकी खुदाई में जो हमें लागत आई है वो हमें 50 लाख की आ गई। तो हम तो घाटे में चल रहे हैं, हमें 40 लाख का जो नुकसान है वो उठाना पड़ रहा है। तो फिर इसका वाणिज्यिक रूप से, व्यापारिक रूप से महत्व कहाँ रह गया, क्योंकि हम तो घाटे में चले गए। तो इसीलिए यहाँ पर दूसरा हम एग्जाम्पल देखते हैं। एक दूसरी चट्टान का एक टुकड़ा है और हमें इस क्षेत्र की, जिस क्षेत्र में ये चट्टानी टुकड़ा मिला है तो उस क्षेत्र के सरफेस में हमें पता चला कि यहाँ भी सोने की उपस्थिति है और हमने वहाँ पर खनन कार्य करके इस चट्टान से मान लो कि 50 लाख मूल्य का सोना जो है वो निकाला और इसकी इस स्थान पर इस चट्टान की खुदाई में खनन कार्य के दौरान जो है वो लगभग हमारी जो लागत आई है वो 30 लाख की लागत आई। तो इसमें हम क्या करें, 50-30 लाख की लागत से जब हमने वो वहाँ पर उस स्थान पर खनन कार्य किया और हमने 50 लाख के मूल्य का सोना वहाँ से प्राप्त कर लिया। तो जब हम व्यापारिक महत्व को देखें या व्यापारिक दृष्टिकोण से बा, बात करें या आर्थिक रूप से हम बात करें तो ये हमारे लिए फ़ायदे का सौदा हो गया। फ़ायदे का सौदा मतलब हमारी, हमने जितने मूल्य का खनिज संसाधन वहाँ से प्राप्त किया, चाहे वो हीरा हो, सोना हो, लोहा हो या कोयला हो, उससे कम हमें लागत आ रही है, तो ये हम, हम हमारे लिए आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत अच्छा है। और उस स्थान से हमें जो है उस खनिज को निकालना फ़ायदेमंद है। तो इसीलिए जब हमें किसी स्थान पर किसी खनिज के निक्षेप का पता चलता है तो वो निक्षेप भंडार में तभी परिवर्तित हो सकता है जब व्यापारिक और आर्थिक दृष्टिकोण से उसका महत्व रहे। ऐसा नहीं कि हम जितने मूल्य का जितना मूल्य हम खर्च कर रहे हैं, जितनी लागत आ रही है हमें उस खनन कार्य के लिए और उससे बहुत कम मूल्य का हमें वो खनिज मिल रहा है, तो वो निक्षेप हमारे लिए किसी भी प्रकार का फ़ायदे का नहीं होगा, कोई लाभ हम, हमें उससे नहीं होगा। लेकिन वही हम दूसरी तरफ देखें कि जितने मूल्य का उस स्थान से हम खनिज निकाल रहे हैं उससे बहुत कम लागत हम जो है उस खनन कार्य के लिए खर्च कर रहे हैं, तो वो हमारे लिए लाभदायक सिद्ध होगा आर्थिक और व्यापारिक दृष्टिकोण से। तो सिर्फ निक्षेप का पता लगाने से ही आ, बात नहीं बनती। हम ये कहें कि कहीं पर भी किसी स्थान पर खनिजों के निक्षेप का पता होने के बाद वो तब तक हमारे भंडार में परिवर्तित नहीं होगा या हम हमारा खनन कार्य करना सिद्ध तब तक नहीं होगा जब तक आर्थिक दृष्टिकोण से वो हमारे लिए वैल्यूएबल नहीं होता है। तो प्राकृतिक रूप से तो हमारी धरातल पर बहुत सारे खनिज संसाधन जो है वो मौजूद हैं, लेकिन उतना ही उनका आर्थिक दृष्टि से भी महत्व होना चाहिए, तभी वो खनन कार्य करना जो है वो महत्वपूर्ण होता है, फ़ायदेमंद होता है या हमारे लिए आर्थिक दृष्टिकोण से लाभदायक होता है। अब हम, हमने देखा कि भाई जितने भी खनिज हैं, अब पूरे पृथ्वी के धरातल पर कहीं पर भी हम बात करें तो इसका वितरण जो है वो समान नहीं है। सभी जगह हाँ, इनके वितरण जो है वो असमान रूप में हमें देखने को मिलते हैं। और मिलते हैं तो ये कहाँ पर मिलते हैं ये भी हमें पता होना चाहिए कि ये खनिज जो हम जितने भी खनिज प्रकारों की बात कर रहे हैं तो ये सारे खनिज हमें कहाँ पर से मिलते हैं। तो हम बात करते हैं शैल समूहों में। हमने अभी कहा ना कि चट्टानों के अंदर कहीं उसकी शिराओं में, कहीं परतों में हमें अलग-अलग रूप में इनके जमाव जो है वो देखने को मिलते हैं। तो आइए हम बात करते हैं कि ये खनिज हमें कहाँ मिलते हैं। तो हम देखेंगे कि विभिन्न शैल समूहों के अंदर जो है वो इन खनिज पदार्थों का, इन खनिज संसाधनों का जमाव देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं पहले विधि या कहाँ पर मिलते हैं, किस रूप में मिलते हैं। तो जो आग्नेय और कायांतरित चट्टानें होती हैं, इन आग्नेय और कायांतरित चट्टानों की जो जोड़ होते हैं, ज्वाइंट्स जो होते हैं, या हम बात करें कि भ्रंश जहाँ पर होता है, फॉल्ट्स जो होते हैं, या क्रैक्स, दरारों के बीच में ये जो कुछ खनिज संसाधन हमें मिलते हैं, और ये जमाव जो हैं वो कुछ छोटे रूप में भी होते हैं और कुछ वृहद रूप में भी होते हैं। ये दोनों रूप में हमें जमाव देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पर एक डायग्राम के माध्यम से देख भी सकते हैं। दो डायग्राम यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं। कुछ कुछ वेंस के रूप में नसों या हम कहें कि दरारों में जो जमाव देखने को मिल रहा है, ये बहुत ही पतले पतले या जो हमने छोटे निक्षेप की बात की, ये वो जमाव है। और दूसरे जगह पर हम देख रहे हैं कि एक मोटी परत के रूप में मोटी जमाव या हम वृहद जमाव की जो बात कर रहे हैं, उस रूप में हमें ये जमाव देखने को मिल रहा है। तो ये कब होता है?
हमने अभी देखा कि पृथ्वी की भूपर्पटी में जो है वो जितने भी खनिज संसाधन हमें देखने को मिलते हैं, तो भूपर्पटी के नीचे मेंटल, और मेंटल जो है वो हमें पता है कि बहुत ही गर्म अवस्था में है और सेमी लिक्विड फॉर्म में है। तो यहाँ पर से जो भी चट्टानों की कोई कमज़ोर सतह होती है, यहाँ से तो लगातार ऊपर की तरफ संवहन धारा के रूप में ताप के फलस्वरूप बहुत ज़्यादा मात्रा में जो यहाँ पर ताप टेम्परेचर होता है उसके फलस्वरूप संवहनी धाराएं उठती रहती हैं और ये संवहनी धाराएं, संवहनी धाराओं में या हम कहें कि मेंटल में जो लावा उपस्थित है, इसमें जो गैसीय फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म में जो खनिज संसाधन है इसके साथ साथ ऊपर की तरफ उठते हैं और जब ये ऊपर उठते हैं संवहनी धारा के रूप में और पृथ्वी की जितनी भी कमज़ोर सतहें हैं, दरारें हैं या जहाँ पर भ्रंश रूप, भ्रंश देखने को मिलते हैं, तो इनके उठने ही, उठने के साथ ही इसमें एवोपरेशन होता है, वाष्पीकरण होता है और ये ठंडे होते जाते हैं। और जब ठंडे होते हैं तो ठंडे होकर ये इन्हीं भ्रंशों में या फॉल्ट्स की जो हम बात कर रहे हैं या क्रैक्स और दरारों के बीच में ये जमा हो जाते हैं। तो जब इन दरारों में, नसों में या भ्रंशों के बीच में ये जमाव देखने को मिलते हैं तो हम इन्हें छोटे निक्षेप कह रहे हैं। और जब ये निक्षेप जो है वो एक मोटी लेयर के रूप में होते हैं तो हम इसे वृहद जमाव कहते हैं। तो ऐसा आग्नेय और कायांतरित चट्टानों के जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर होता है। अब इसमें हम बात करें कि एग्जाम्पल ले लेते हैं कि कौन-कौन से इस प्रकार के जो खनिज हैं वो इन दरारों में, शिराओं में या क्रैक्स में मिलते हैं। तो उसमें मुख्य रूप से टीन है, कॉपर है, जिंक है, शीशा या लीड है, ये जो है ये आपके इस प्रकार की शिराओं और दरारों में देखने को मिलते हैं, इनके जमाव जो हैं। इसके बाद दूसरा जमाव हम देखते हैं या दूसरी जो उपस्थिति हम कहें कि खनिजों की कहाँ पर मिलती है, तो हम बात करें जो अवसादी चट्टान होती हैं, अनेक जगहों में, पृथ्वी के अनेक सरफेस में जो है अवसादी चट्टान जहाँ पर उपस्थित हैं, इन अवसादी चट्टानों में अनेक खनिज जो हैं वो संस्तर के रूप में, संस्तर या हम कहें बेड्स के रूप में, परत या लेयर्स के रूप में देखने को मिलते हैं। अब ये आप डायग्राम से भी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लेयर्स के रूप में आपको जमाव जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और इस प्रकार के जमाव जो है वो किन खनिजों के होंगे, एग्जाम्पल के लिए कोयला है, कुछ लौह अयस्क भी जो है वो इस प्रकार के जमाव में देखने को मिलते हैं।
तो यहाँ पर हम देखेंगे कि मान लो इस पिक्चर से आप समझ पा रहे होंगे कि पूरी पृथ्वी की सतह है। इस पृथ्वी की सतह पर जैसे बहुत सारी लेयर्स हमको मिल रही हैं, ऊपर मिट्टी की लेयर है, उसके बाद फिर निचली सतह पर हम जाते जाएँगे तो जो बेसिक रॉक्स होती हैं, मूल चट्टानें जो होती हैं, उनकी परतें देखने को मिलती हैं। और इन्हीं मूल परतों की जो चट्टानों, चट्टानें होती हैं, वहाँ पर ये जमाव जो है उनके बीच में देखने को मिलते हैं। तो ये दूसरा हमने देखा कि बेड्स के रूप में जो जमाव मिलते हैं खनिजों के। एक अन्य विधि की हम बात करें कि ये कैसे होते हैं, मतलब कैसे मिलते हैं ये खनिज, तो तीसरी इसकी विधि होती है या हम कहें कि मेथड जिससे हमको खनिज देखने को मिलता है। धरातली चट्टानें जो होती हैं, जब इनका अपघटन हो जाता है, अपघटन कैसे, यहाँ पर आप देख पा रहे हो ऊपरी सरफेस है धरातल की, और यहाँ पर इस सरफेस में बहुत सारी जो हम कहें कि हवाएँ चलेंगी या नदियाँ बहेंगी तो जो भौतिक प्रक्रम होते हैं इनका काम चलता रहता है। और कुछ चट्टानें जो है, चट्टानें जो हैं या हम कहें उन चट्टानों में वो खनिज का जो स्तर है वो ऊपरी सतह पर मिलता है। तो जैसे ही भौतिक प्रक्रम जो हैं वो अपघटन का काम करते हैं, फिर वो चाहे ताप के कारण हो, दाब के कारण हो, मतलब हम देखेंगे ना भाई सूर्य का प्रकाश जैसे ही दिन में पड़ता है तो चट्टानें भी जो हैं वो उस ताप के कारण गर्म होती हैं और गर्म होकर फैलती हैं। फिर रात में जैसे सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता तो फिर से उनमें सिकुड़ने की प्रक्रिया हो जाती है। तो इस फैलने और सिकुड़ने की प्रक्रिया से चट्टानों में हम कहें कि टूट फूट होता है, उनका अपघटन होता है, अपक्षय होता है। तो इस चट्टानों में जो उपस्थित घुलनशील तत्व होते हैं वो या तो हम कहें कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं तो वहाँ पर घुलनशील तत्व उसमें बहकर चले जाएँगे। जो शुष्क क्षेत्र होते हैं तो वहाँ पर जो हवाएँ चलती हैं, तीव्र हवाएँ, तो इन तेज हवाओं के साथ वो तत्व जो है ऊपर ऊपर ऊपरी सतह से बहाकर ले जाए जाते हैं। तो इन तत्वों के बह जाने से या अपघटित हो जाने से वो वहाँ पर का, वहाँ पर की चट्टानों में जो कुछ खनिज हैं वो ऊपर की तरफ दिखने लगते हैं, क्योंकि ऊपरी तत्व जो हैं वो या तो हवा से या फिर पानी से बहा ले गए या उड़ाकर ले जाए गए। तो ऊपरी उसके बाद की जो मूल चट्टानों में खनिज तत्व जो हैं वो दिख ऊपरी सतह पर ही हमको देखने को मिलते हैं। इसका एग्जाम्पल है बॉक्साइट। बॉक्साइट, और ये बॉक्साइट कहाँ पर मिलेगा तो आपके लिए एक अच्छा उदाहरण जो अमरकंटक का पठार है, वहाँ पर इसी अवस्था में ये खनिज हमें देखने को मिलता है कि भाई ऊपरी सतह से सारे तत्व उड़ाकर ले जाए गए, बॉक्साइट सतह पर दिख रही है और हम उसे खनन के द्वारा प्राप्त कर लेते हैं।
एक अन्य विधि में हम देखते हैं कि जो पहाड़ियों के आधार होते हैं या जो घाटी की तली होती है, इन घाटी की तली में भी जो एलुवियल डिपॉजिट्स हम कहें, जलोढ़ जमाव जो होते हैं, उनमें भी हमें कुछ खनिज देखने को मिलते हैं। और ये कहाँ पर होंगे? जैसे यहाँ पर आप पिक्चर में देख ही पा रहे होंगे कि एक घाटी की तली है और इस घाटी की तली से चूँकि ढाल है इसमें, तो यहाँ पर से कुछ तत्वों को बहाकर नीचे की तरफ तली की तरफ ले जाया जा रहा है। अब जब ये तली में बहुत सारे पदार्थ और तत्व जो हैं इस घाटी की तली में जमा कर दिए गए हैं। अब इस जमाव में हमें जो कुछ खनिज देखने को मिलेंगे तो इसे हम प्लेजर निक्षेप के नाम से भी जानते हैं। प्लेजर निक्षेप या प्लेजर जमाव कहा जाता है, जो ये एलुवियल डिपॉजिट्स या जलोढ़ जमाव होते हैं। अब कौन-कौन से ऐसे हम उदाहरण देख लें कि खनिज जो होते हैं जो इस प्रकार के हमें जमाव में देखने को मिलेंगे, तो सोना, चांदी या हीरा, ये खनिज जो हैं ये यहाँ पर प्लेजर निक्षेप के रूप में जमाव में हमें देखने को मिलते हैं। अब इसमें हम बात करेंगे कि इस प्रकार के जमाव में वही खनिज देखने को मिलते हैं जो जल के अपघर्षण के द्वारा जिन खनिजों को नुकसान नहीं होता है। जैसे आप हम देखेंगे कि जो नदियाँ होती हैं, नदियाँ प्रवाहित होती हैं, तो उस नदियों के नदियों में जो बालू उपस्थित होता है, तो बहुत सारी नदियों के इस बालू या रेत में हम देखेंगे सोना उपस्थित होता है। अब ये सोने को कैसे मिलते हैं, सोन, इस सोने को कैसे निकाला जाता है? तो एक बड़ी सी छलनी होती है, उसमें उस रेत को चाला जाता है और जो सोने के कण होते हैं वो रेत जो है नीचे आ जाता है, सोने के कण जो है वो ऊपर ही रह जाते हैं। तो हम ये देखेंगे कि भाई ऐसा तो नहीं है कि फिर हम सभी नदियों के रेत को चलनी से चालने लगेंगे। अभी हमने कहा ना कि जो भी निक्षेप का या जमाव का पता चलता है तो उसका आर्थिक रूप से उतना ही आ, उसकी आर्थिक रूप से उतनी ही वैल्यू होनी चाहिए, तभी उसके खनन का कोई महत्व रह जाता है। तो अभी हमने देखा कि जो घाटी की तली या पहाड़ियों के आधार क्षेत्र में जो इस प्रकार के प्लेजर निक्षेप या जलोढ़ जमाव होते हैं, जिसे हम प्लेजर निक्षेप कहते हैं, ये एक अन्य प्रकार है जो शैल समूहों में हमें देखने को मिलता है खनिजों की उपस्थिति के संदर्भ में। अब इन सब के अलावा हम देखेंगे कि जो हमारे विशाल महासागर हैं, हमको मालूम है कि हमारे इस विशाल महासागर में बहुत सारे खनिज तत्व उपस्थित हैं। जैसे आप रोज़ दैनिक दिनचर्या में जो आप भोजन करते हैं, वो भोजन जो है वो बेस्वाद हो जाएगा जब उसमें नमक नहीं पड़ेगा।
तो ये नमक या सोडियम कहाँ से मिलता है? आपको पता ही होगा, ये आपके विशाल जो समुद्र महासागरीय जल हैं वहाँ से इसकी प्राप्ति होती है। हालांकि अभी तक बहुत ज़्यादा इसका इसमें रिसर्च नहीं किया गया है या बहुत महत्व इसलिए नहीं है कि इसे निकालना एक कठिन काम है। हालांकि बहुत सारे खनिज तत्व इसमें उपस्थित हैं, फिर भी हम देखेंगे तो कुछ जो महत्वपूर्ण खनिज हैं जैसे सोडियम है, मैग्नीशियम है या ब्रोमीन की हम बात करते हैं तो ये बहुतायत मात्रा या बहुत अधिक मात्रा में हमें इस महासागरीय जल में मिलता है। अब हम, हमने देखा कि अलग-अलग शैल समूहों में या किस प्रकार से हाँ, इन खनिजों के जमाव जो हैं वो अलग-अलग चट्टानों में हमें मिल रहे हैं। अब बात ये है कि इनका खनन कार्य जो है वो कैसे किया जाता है। तो खनन के प्रकार में हम देख लें तो पहला है open pit mining. Open pit mining मतलब मान लो कि आपका ये कोई धरातलीय सतह है और इस धरातलीय सतह में हमको पता चला कि ऊपरी लेयर है, फिर निचली लेयर में जैसे ही हम जाएंगे, मान लो कि 50 से 60 फीट नीचे हम जाते हैं तो हमें यहाँ पर लौह अयस्क का जमाव का पता चलता है या लौह अयस्क के निक्षेप का पता चलता है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ से पूरे इस क्षेत्र को हम क्या करेंगे, गहराई में खोद लेंगे और उसके बाद फिर जो लौह अयस्क की उपस्थिति हमें मिलेगी तो उस लौह अयस्क के जमाव को हम अपने खनन कार्य के द्वारा निकाल लेंगे। तो ये ओपन फिट माइनिंग। दूसरा हम देखते हैं एक धरातली सतह से ही जो है वो खनन कार्य कर लिया जाता है। मतलब जो कुछ ऐसे खनिज होते हैं जो बहुत अधिक गहराई में नहीं मिलते, एकदम धरातली सतह पर ही मिलते हैं। जैसे हमने बात की थी ना बॉक्साइट की, तो ऊपर जो ऊपरी क्षेत्र होते हैं जहाँ पेड़ पौधों का या वनस्पतियों का जो आवरण होता है उसको हमने वहाँ से हटा लिया और हटा कर फिर जैसे बॉक्साइट ही है, पूरे क्षेत्र में हमें बॉक्साइट का निक्षेपण मिल रहा है तो वहाँ से हम उसे खनन के द्वारा खुदाई करके निकाल लेंगे। और तीसरा जो होता है वो होता है अंडरग्राउंड माइनिंग विथ शिफ्ट। मतलब जैसे मान लो कि हमको पता चला कि लगभग सौ से डेढ़ सौ फीट में हमको कोई एक कोयले का ही, हम कोयले की बात कर लेते हैं, मान लो कोयले के जमाव का हमें पता चला, तो ऐसा नहीं होगा कि हम पूरे सौ फीट तक पूरे धरातल को, पूरे सरफेस को खोद कर रख देंगे, फिर नीचे हम देखेंगे कि परत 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 के रूप में हमें जो कोयले का जमाव मिल रहा है फिर उसे हम निकाल लेंगे। ऐसा नहीं किया जाता। उसमें फिर क्या करते हैं, एक टनल जैसी खुदाई कर दिया एक जगह से और उस टनल के माध्यम से हम जहाँ पर वो कोयले की लेयर मिल रही है उस लेयर तक हम अंडरग्राउंड पहुँच गए और उसके बाद फिर हम जितना भी कोयले का वहाँ पर निक्षेप हमें मिल रहा है वहाँ से हम वो सारा कोयला निकाल लेंगे। तो तीसरा खनन का प्रकार ये होता है।